मुलाइम सिंग यादब के बंगले की सेर हम दिखाएंगे घर का कोना-कोना किसी महल से कम नहीं है नेता जी का घर घर में लगी हर चीज है बेशकीमती आखिर क्यों खास है नेता जी का घर सफा सनरक्षक मुलाइम सिंग यादब वो शक्सियत है जिनके बारे में अगर बात की जाए तो बातें कम पड़ जाएंगी लेकिन उपलब्दियों की कतार खत्म नहीं होगी मुलाइम सिंग यादब से जुड़ी बातें हर शक्स जानना चाता है कोई नेता जी के रिकॉर्ट्स जानना चाता है तो कोई नीजी जिन्दगी में दिल्चस्पी रखता है तो कई लोग ऐसे हैं जो नेता जी का आशियाना देखना चाहते हैं और जानना चाहते हैं कि आखिर नेता जी जिस जगें पर रहते हैं वो कैसी है तो आज हम आपको करवाएंगे नेता जी के घर के दर्शन नहीं है इटावा शहर की पॉश कॉलोनी सेविल लाइन में मौजूद नेता जी का घर अपने अंदर तमाम कहानियां समेटे है और उस शक्स को पना देता है जिसने उतर प्रदेश के मुख्यमंत्री के तौर पर प्रदेश को सजाया, संभारा और विकास की उचाईयों तक ल सब सफेद रखा गया है वहीं खिड्कियों और दर्बासों को भी काफी करीने से पेंट किया गया है जिसमें कई पर सफेद पेंट है तो कईयों का रंग दूसरी तरह का है खास बात यह है कि नेता जी के घर पेंटिंग्स और शीशो को खास तरह के फ्रेम में जड़कर गर में सीडियों पर लगी गिरिल और दर्बाजों की कुंडियों फर्ष की टाइल्स का खास खयाल रखा गया है ताकि किसी भी तरह से चीजें विस्ट मैच न लगें इटावा की सिविल लाइन में मौजूद नेताजी के बंगले में कई राजनितिक हस्तियां उनसे मुलाकात करने पहुँच चुकी हैं जिसमें मौजूदा स्यायम योगी आदितनात तो शामिल है ही साथ ही सपा के तमाम समर्थक और दिगज नेताओं का भी नामाता है आखिलेश यादबी गाहे बगाहे अपने पिता से मिलने इटावा आते रहते हैं और बच्चों के साथ मिलकर नेताजी का आशुरबाद लेते हैं वहीं अपने नाती नातिनों के साथ नेताजी भी कई बार मस्ती मजाग करते दिखाई देते हैं तो जाते जाते आपको छोड़ जाते हैं नेता जी के घर के कुछ खास तस्वीरों के साथ, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेर करिए और इंस्टाग्राम, ट्विटर और फिस्बुक पर हमें फॉलो जरूर करिए, साथ ही यूट को सब्सक्राइब करना न भूलिए, ब्यूरो रिपोर्ट मीडिया हल चल